नमस्कार दोस्तों आप से भी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल में और आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जब आप किसी भी गाने को mix या फिर्माश्टर करते हो तो side में यहाँ पे stereo out पे एक rate clipping सो हो जाता है तो इस rate clipping को आप कैसे हटा सकते हो यह rate clipping क्यों आती है इसको हटाने के लिए कौन से plugins की जरूत पड़ेगी और वो plugins बिल्कुल free में आप कैसे और कहा से download कर सकते हो सब कुछ आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं जैसे कि हमारा एक loops पड़ा हुआ है इसको अगर अभी हम सुनते हैं तो जैसे मैंने play किया सुना तो यहाँ पर देख सकते हैं इस टीरियो आउट में यहाँ पर clipping आना इस्टार्ट हो चुका है अभी rate clipping को हटाने से पहले यह जान लीजे कि यह आ क्यों रही है यहाँ पर देख सकते हैं इस गाने का जो गेन लेबल है जा रहा है लगबग 4.2 जिसको हम peak meter value बोलते हैं इसको तो यानि कि जो अभी इसका जो loudness है mix का वो है 4.2 डीबि जो की इतना नहीं होना चाहिए लगबग minus 10 या minus 11 या minus 12 या फिर minus 8 तक होना चाहिए इसका जो mix level है तो चेले सबसे पहले हम complete कर लेते हैं यहाँ पर एक बार इसके पर click करेंगे और अब हम यह जो हमारे सारे loops हैं जैसे कि हमारा kick है और kick के साथ में जो snare mix है यहाँ पर कुछ डफ बड़ा हुआ है इन चारों को हम पहले mix करेंगे mix करने का जो label है मैंने पहले भी बताया था कि लगबग minus 10 डीबी के लगबगे में आपको mix करना है तो फिलाल अभी मैं इसको minus 8.6 रख रहा हूँ वैसे मैंने बहुत सारे वीडियो बना रखें mix मूँ मास्टरिंग के आप जाकर के देख सकते हो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा इसलिमें ज्यादा कुछ नहीं बताऊंगा अब यहाँ पे देखिए मैंने mix कर लिया हूँ अब यहाँ पे rate clipping नहीं आएगी लेकिन अगर मैं यहाँ पे कोई भी plugin सकर use करता हूँ मास्टरिंग के जैसे कि यहाँ पे हमारा है L1 प्लस अल्टरा मेक्स माजर स्टीरियो और उसके बाद में मैं यहाँ पे अगर मास्टिंग का कुछ प्रेसेट्स यूज करता हूँ यह मैंने हाँ पे प्रेसेट्स यूज किया और उसके बाद में मैं यहाँ पे कुछ और plugins यूज करूँगा जैसे कि मैं सराटी जी आरपे stereo है यहाँ पे master और अब हम इसका जो master जो output है वो अब हम सुनेंगे इसका तो अभी यहाँ पे clipping नहीं आ रहा है तो यहाँ पे क्या करेंगे हम इसका थोड़ा से ऐसे gain label बढ़ाएंगे और थोड़ा सा gain label हम इस plugins से भी बढ़ा देंगे या फिर हम कोई other plugins यहाँ पे master का ले सकते हैं तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि यहाँ पे देखे 0 db से ज्यादा जा रहा है यहाँ जो मारा master आउटफुट है यहाँ पे 0 db से ज्यादा जा रहा है इस कालन से हमारा किलीपिंग आ रहा है यह लगबग 0 db में ही होना चाहिए अगर मैं फिर से play करके आपको सुनाओं तो यहां पर आएगा. तो अब हम क्या करेंगे? यहां पर आएगे और उसके बाद में हम G clip पर जाएंगे और यहांपर simple hard clip है उसको हम想法 simple soft clip है इसको हम यूज़ करेंगे यहां इसके इसका gain label बढ़ा सकते है इसका clipping जो है वो आप यहाँ पर down कर सकते हो तो अब हम इतना यूज़ करेंगे इसके बाद में यहाँ से हटा देंगे और एक बार इसके उपर click करेंगे और अब हम बजा के check करेंगे तो आपने देखा यहाँ पर red clipping जो अभी आ रही थी पूरी तरीके से यहाँ से हट चुकी है तो इस तरीके से आप इस G-clip plugins को यूज़ करके अपने जो गाने mix कर रहे हो आप फिर martial कर रहे हो उस चीज़ से आप red clipping को हटा सकते हो बहुत ही आसान तरीका था मैंने यहाँ पर हटा दिया और उसके बाद में आप यहाँ पर बताएंगे इनको हम यूज़ कैसे करेंगे जैसे कि हमारा कोई window 10 है 32 bit या 64 bit तो यहाँ पर क्या करेंगे कापी करेंगे और उसके बाद में program file में आएंगे और फिर standard folder में उसके बाद में यहाँ पर Qubase 5 उसके बाद में यहाँ से हम पेस्ट कर देंगे जो कि मेरा पहले से ही पड़ा हुआ है और पेस्ट करने के बाद में यहाँ पर आईएगा और plugin information पर क्लिक कर दीजेगा फिर यहाँ पर update के उपर आप एक बार क्लिक कर दीजेगा यहाँ से जो आप mix कर रहे हो या फिर माश्र कर रहे हो उससे आप rate clipping बहुती आसान तरीकों से remove कर सकते हो दोस्तों अगर आप इसको download करना चाहते हो जी clip को तो आपको हमारे telegram group में join होना पड़ेगा वहीं पर इसका link दे दिनगा आप वहाँ से download कर सकते हो हमारे जो telegram group का जो link है आपको हमारे इस वीडियो के description में मिल जाएगा